Hey guys, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। डेली सुबह पाँच बजे the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, TOI, ये सारे न्यूज़पेपर, ई न्यूज़पेपर आते हैं। उन सबको हम लोग कवर करते हैं, देखते हैं कि कौन कौन सी ऐसी न्यूज़ है जो कि आपके नॉलेज के लिए, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। डजेंट मैटर आप UPSC दे रहे हो, पीसीएस दे रहे हो या इंडिया के अंदर कोई भी स्टेट का कोई भी ऐसा एग्जाम जहां पे आपके लिए जीके, करंट अफेयर या फिर ग्रुप डिस्कशन या फिर इंटरव्यू, ये कुछ भी अगर आपके लिए है तो ये सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सेशन ना सिर्फ आपको एक, आ, एक एग्जाम बेस्ड नॉलेज आपको मिलेगी, यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सीखने को मिलेगी। आपको फैक्ट्स के अलावा क्या सही है क्या गलत है, बहुत चीज़ों के बारे में बहुत सारे आइडियाज़, बहुत सारे इंटेलेक्चुअल चीज़ें हैं जो कि आपको देखने को जानने को मिलती हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। Good morning everyone, good morning. तो सबसे पहले जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हम लोगों का क्या प्रोसीजर है, तो सबसे पहले बात करने वाले हैं हम लोग किसके बारे में। ये सारे के सारे एग्जाम है। अगर आप डेट आज वैसे अट्ठाईस है, इसको चेंज कर लेना। और ये सारे के सारे एग्जाम अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको ये सेशन रेगुलर देखना चाहिए, आपको बहुत हेल्प करेगा। इसके अलावा ठीक है, तो सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में कोट ऑफ द डे देखेंगे, उसके बाद में सारे के सारे न्यूज़पेपर, उसके बाद में दोस्तों फन फैक्ट, और उसके बाद में आज के कुछ सवाल है जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं। सबसे पहले कल के क्वेश्चन है जो कि देख लेते हैं। कल मैंने आपसे सिल्वर लाइन के बारे में पूछा था, एक semi high speed railway project है, कौन से राज्य में इसको लॉन्च किया गया था? तो ये कहां पे, केरला के अंदर इसको लॉन्च किया गया था, एम आई राइट? चलो नेक्स्ट है डिजिटल न्यूज मीडिया और over the top platform, OTT platform, ये कौन से मंत्रालय के अंडर में आते हैं? कौन रेगुलेट करता है इनको? Ministry of information and broadcasting है जो कि इनको रेगुलेट करती है। कौन सा पेयर यहां पे इंडियन मिसाइल सिस्टम का सही है, ये मैंने आपसे पूछा था। तो यहां पे चार ऑप्शन थे, तो चार के अंदर आपका नाग बिल्कुल ठीक है, तो आपके नाग तो तीन चारों में ही है, एंटी टैंक है। Akash surface to air missile है, ये भी सही है, वन और टू। अस्त्रा जो है वो एंटी रेडिएशन नहीं है, तो आप थ्री वाला काट दो, तो ये भी कट गया, ये भी कट गया, बचे दो ऑप्शन। ये जो है अस्त्रा जो है ये एयर टू एयर मिसाइल है, एयर टू एयर, और रुद्रम जो है ना ये एयर टू एयर नहीं है, ये एयर टू सरफेस है, ये एंटी रेडिएशन है। तो आपका फोर्थ भी यानी कि गलत, तो यानी कि आपका यहाँ पे बी सही आंसर है जो कि होना चाहिए। अगला सवाल आपका था <clears throat> स्पेशल जो एस सी एस क्लासिफिकेशन जो है वो कौन से फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन से किया गया था 1969 में? तो ये फिफ्थ फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन से किया गया था। इसके अलावा हबल स्पेस टेलीस्कोप की बात करें तो मैंने पूछा था कि कितने हाइट के ऊपर है, तो ये बताया था मैंने आपको कि 570 किलोमीटर के आसपास, तो आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर आप इंडिया में किसी भी एग्जाम की तैयारी घर बैठे करना चाहते हैं, इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हैं, तो Unacademy प्लस पे पढ़ सकते हैं, जहां पे आपसे रेफरल कोड पूछता है डिस्काउंट के लिए, लेटेस्ट ऑफर्स के लिए, तो आप बी एच यू टेन या भुवनेश टेन लगा सकते हैं, आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाता है। आप इसको UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC किसी भी एग्जाम में अप्लाई कर सकते हैं। आपको ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करना है, जो भी आपका गोल है एग्जाम का सेलेक्ट कर लो, प्लस में जाओ, गेट सब्सक्रिप्शन में बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आप लगा सकते हैं। स्पेशल क्लास की बात करें तो ग्यारह बजे है, जहां पे आज हम लोग करंट अफेयर का टॉपिक के क्विज है जो कि कवर करेंगे। और नया जो अभी आपके लिए प्लस कोर्स आने वाला है वो स्टैटिक जीके या साइंस का आएगा अभी न्यू ईयर के बाद में फिफ्थ ऑफ जनवरी से। ठीक है, तो ज्वाइन कर लेना। हम लोग यहाँ पे कंप्लीट जीएस है जो कि कवर कर रहे हैं। और अगर आप चाहें तो अगर, अगर आप जॉब करते हैं तो एक पिज्जा की कॉस्ट में five hundred rupees per month में एक बच्चे को हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन भी दिला सकते हैं, जिससे एक बच्चा स्कूल है जो कि जा सकता है smile for all society dot O R G के वेबसाइट पे जाके। आज का कोट ऑफ द डे के बारे में बात करते हैं, बहुत ही अच्छी बात है जो कि गांधी जी के द्वारा बोली गई थी, you can't change how people treat you और what they say about you, you all you can do is change how you react to it. तो आप लोगों को, लोगों की बातों को रोक नहीं सकते, लोग आपको कैसे ट्रीट करते हैं, लोग आपके बारे में क्या बातें करते हैं, लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, आप इन चीजों को कभी चेंज नहीं कर सकते। अगर आप इन चीजों को चेंज करने की कोशिश करोगे, यकीन मानिए सबसे ज्यादा जो टाइम खराब होगा ना वो आप ही का होगा और आपको कुछ भी हासिल है जो कि नहीं होगा। आप सिर्फ एक काम कर सकते हैं इस पूरे सिनेरियो के अंदर कि आप अपने आप को चेंज कर सकते हैं कि कैसे आप रिएक्शन देते हैं। जब आप लोग आपको कुछ भी बोलते हैं, मैं सबसे बेसिक एग्जाम्पल लेता हूं अपने घर वालों का। जब हम लोग प्रिपरेशन करते हुए होते हैं, कई साल निकल जाते हैं, एग्जाम क्रैक नहीं होता, सबका पेशेंस घर वालों का भी लूज होता जाता है, तब धीरे धीरे जो है उनका भी फ्रस्ट्रेशन बढ़ता है और वो आपके ऊपर निकलने लग जाता है, आपको कुछ भी बोलने लग जाते हैं, कुछ भी काम देने लग जाते हैं, है ना। तो ये चीजें अनअवॉइडेबल है, आप इस चीज का कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप जो चेंज कर सकते हो अपने आप में एज ए ह्यूमन, वो ये कर सकते हो कि आप रिएक्ट करना बंद कर दो। जितना रिएक्ट करना कम करोगे, जितना कम रिएक्ट करोगे, उतना ही ज़्यादा आप अच्छी प्रिपरेशन, अच्छे अपनी लाइफ में ग्रोथ है जो कि करोगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ इस बात को आप ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ना सिर्फ आपकी प्रिपरेशन में, आपकी पूरी लाइफ में काम आएगी, क्योंकि लोग आपको बोलना बंद नहीं करेंगे। कोई भी अच्छा काम करोगे, जितना अच्छा काम करोगे, जितना बड़ा काम करोगे, उतने ज़्यादा जो है वो क्रिटिसिज्म भी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है गाइज, चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं द हिंदू के फ्रंट पेज पे। द हिंदू के फ्रंट पेज की बात करें तो यहाँ पे तो सबसे पहले तो यहाँ पे मिशनरीज ऑफ चैरिटी, ये एक एनजीओ है जो कि मदर टेरेसा के द्वारा बनाया गया था, उसको एफसीआरए जो है वो देने से मना कर दिया गया होम मिनिस्ट्री के द्वारा। इसके बारे में जानेंगे क्या मुद्दा हुआ है। सेकंड है यहाँ पे 15 से 17 साल के एज ग्रुप के बारे में बात करेंगे, कोवैक्सीन की डोज के बारे में। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों डॉक्टर्स के द्वारा दिल्ली में प्रोटेस्ट हुआ, नीट पीजी की काउंसलिंग को स्टार्ट करने के लिए काफी डिले हो गई है। पुलिस वालों ने जो है वो डॉक्टर को भी बड़ा बुरा जो है वो घसीट घसीट के जो है वो प्रोटेस्ट को बंद किया। यहाँ पे हेल्थ इंडेक्स की रिपोर्ट है, इसके बारे में बात करेंगे। और यहाँ पे चंडीगढ़ के अंदर दोस्तों एक काफी चेंज है, पॉलिटिकल चेंज लोकल पोल्स में देखने को मिला। यहाँ पे आम आदमी पार्टी ने जो है मैक्सिमम सबसे बड़ी पार्टी है जो कि बन के उभरी है, क्लियर मेजॉरिटी तो किसी को नहीं मिली, लेकिन सबसे ज्यादा सीट है जो कि इनको लोकल पोल के अंदर यहाँ पे मिल गई है। तो ये आपका पूरा फ्रंट पेज है। सबसे पहले बात करते हैं यूनियन होम मिनिस्टर ने दोस्तों मंडे को बोला कि उन्होंने रिफ्यूज कर दिया है रिन्यू करने के लिए FCRA registration of Missionaries of Charity, एक कैथलिक रिलीजियस कांग्रेगेशन है जो कि नोबेल प्राइज विनर हमारे मदर टेरेसा के द्वारा बनाया गया था। ओके, देखो एफसीआरए किस लिए मिलता है? एफसीआरए की फुल फॉर्म होती है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। अगर कोई भी भारतीय एनजीओ को अगर फॉरेन की फंडिंग चाहिए अपने काम को आगे बढ़ाने के लिए, फॉरेन कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, या फिर कोई फॉरेन कंट्रीब्यूटर्स है, अगर वो इंडिया के किसी भी एनजीओ को मदद करना चाहते हैं, यहाँ पे काम के लिए मदद करना मदद करना चाहते हैं, तो इंडियन गवर्नमेंट ने एक सर्टिफिकेशन है जो कि बना रखा है एफसीआरए। एफसीआरए के तहत क्या होता है कि आपको होम मिनिस्ट्री से परमिशन लेनी पड़ती है और आपको हर साल ऑडिट रिपोर्ट देनी पड़ती है कि इतना पैसा हमारे पास फॉरेन से आया है और ये पैसा हमने इन इन काम के अंदर है जो कि लगाया है। कोई भी पैसा आता है तो दिल्ली की जो एसबीआई ब्रांच है उसी के अंदर आएगा और वहां से फिर आपके जो भी एनजीओ के अकाउंट है उसके अंदर ट्रांसफर होगा। तो ये सर्टिफिकेशन इसलिए बनाया गया था ताकि फॉरेन से जो भी फंडिंग आए वो गवर्नमेंट की नजर में रहे, कौन से ऑर्गेनाइजेशन को कितना पैसा मिल रहा है और किस काम में लगाया जा रहा है। समझ गए मेरी बात? तो ये होता है। अब लास्ट ईयर भी क्या हुआ था, पिछले एक दो सालों से बहुत सारे एनजीओ है जिनके जो है एफसीआरए रजिस्ट्रेशन है जो कि कैंसिल कर दिए गए थे। अब इस बार जो है आ, ये एक बहुत बड़ा एनजीओ मिशनरी चैरिटी, मतलब कोलकाता का one of the biggest NGO जो कि सोशल वेलफेयर काम के अंदर इन्वॉल्व है, है ना। तो अब 2020-21 की जो इनकी फाइनेंशियल रिपोर्ट थी उसके अंदर बताया गया था कि 75 करोड़ रुपए जो है वो टोटल 350 फॉरेन इंडिविजुअल और 60 इंटरनेशनल ऐसे डोनर्स थे जिनके द्वारा ये पैसा आया था। 27 करोड़ रुपए अकाउंट में थे, बाकी वेलफेयर में काम में लिए गए। टोटल 103 करोड़ रुपए के आसपास है जो कि इसमें बताया गया। 250 टोटल इंडिया के अंदर bank अकाउंट है जो कि इस पैसे को काम में लेने के लिए अलग अलग राज्य के अंदर है जो कि काम में लिए जाते हैं। समझ गए?
इसके अलावा अगर आप देखोगे यूके यूएस जो है वहां से सबसे ज्यादा एजुकेशन, हेल्थ केयर और ट्रीटमेंट ऑफ लेप्रेसी पेशेंट, इन सब के लिए पैसा है जो कि आया हुआ था। ये वाले बात है। अब होम मिनिस्ट्री का ये कहना है कि इन इस एनजीओ ने जो है वो अला क्या नहीं किया, अप्लाई नहीं किया रिन्यू करने के लिए, जबकि इनका एनजीओ का कहना है कि हमने अप्लाई किया लेकिन हमें डिनाई कर दिया गया। ओके, अब यहाँ पे डिनाई जो अगर किया गया है तो वो क्यों किया गया है, इसका भी कोई ना कोई कारण होगा। तो देखिए यहाँ पे जो कारण इनडायरेक्टली बताया गया है होम मिनिस्ट्री के द्वारा, क्योंकि कुछ दिन पहले ही क्या हुआ था कि यहाँ पे फॉरेन अभी एक वीक पहले ही जो है एक एफआईआर है जो कि लॉन्च करी गई थी वडोदरा के अंदर, एक चाइल्ड होम के अंदर, किसको लेकर, रिलीजन कन्वर्जन को लेकर। ओके, तो उसके एक वीक बाद में ही जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनका जो एफसीआरए सर्टिफिकेशन था वो कैंसिल कर दिया। तो वन ऑफ द कारण जो है वो ये बताया गया है कि यहाँ पे रिलीजन कन्वर्जन कन्वर्जन को लेकर, हालांकि अभी तक ये सिर्फ एफआईआर लॉन्च करी गई है, हंड्रेड परसेंट प्रूफ या हंड्रेड परसेंट चार्जेस जो है, मतलब बोलते हैं ना, एक तो होता है किसी को जो है सजा मिल गई है, हंड्रेड परसेंट प्रूव हो गया, एक होता है केस करना, तो अभी तक वो खैर प्रूव नहीं हुआ है, लेकिन ये वन ऑफ द रीजन है जो कि जिसकी वजह से होम मिनिस्ट्री ने ऐसा कदम है जो कि उठाया है। ठीक है, 1950 के अंदर है जो कि इसका फॉर्मेशन हुआ था। हालांकि ये एनजीओ बहुत काम करती है, मतलब मदर टेरेसा के टाइम से अगर आप कोलकाता या बंगाल में रहते हैं तो आपको शायद ज़्यादा पता होगा अच्छे से, है ना। तो मदर टेरेसा के द्वारा इसकी शुरुआत करी गई थी और ये सुभाष चंद्र बोस रोड है, जगदीश चंद्र बोस रोड है कोलकाता में, वहां पर इसका हेडक्वार्टर है। पांच हजार के आसपास मेंबर है। ओके, मैरी प्रेमा करके जो कि इसकी सुपीरियर जनरल है। ठीक है गाइस, ये हो गया अपना ये वाला इशू जो कि काफी कल जो है वो देश में रहा, काफी न्यूज के अंदर रहा, बहुत ममता बनर्जी से लेकर सबने काफी स्टेटमेंट दिए, तो इसलिए हमने इसको कवर किया। आगे बात करते हैं जो कि टीनेजर को लेकर, पंद्रह से सत्रह साल के जो बच्चे जो कि वैक्सीनेशन के लिए एलिजिबल है तीन जनवरी से, उनको कोवैक्सीन डोज है जो कि लगाया जाएगा। ठीक है गाइस, थर्ड डोज जो सीनियर को लगाया जाएगा वो 39 वीक के बाद में लगाया जाएगा, अगर आपके सेकंड डोज लग गई है तो। फॉर एग्जांपल सेकंड डोज आपके लगी थी जुलाई के अंदर, तो 39 दस, दस महीने देख लो आप, नियर बाय 10 मंथ के आसपास है नियर बाय, उसके बाद में ही यानी कि 2022 के मई जून के मई के अंदर है जो कि आपको लगेगा। तो यानी कि 39 वीक का टाइम पीरियड है जो कि थर्ड डोज के लिए सीनियर्स के लिए यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, हेल्थ वर्कर्स होंगे, जो फ्रंटलाइन वर्कर्स होंगे जिनको दो डोज मिल चुके हैं, वो भी दोस्तों प्रिकॉशन डोज के लिए 10 जनवरी से एलिजिबल है। जिनको 39 वीक है जो कि हो चुके हैं वो ये डोज है जो कि ले सकते हैं। सबसे पहले 60 साल के जो लोग और जिनके कोई सीरियस प्रॉब्लम है उनको यहाँ पे पहले जो डोज है जो कि लगाया जाएगा। ठीक है गाइस, तो ये 39 वीक का क्राइटेरिया है जो कि यहाँ पे रखा गया है। कोविन के ऊपर आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा के सारी चीजें हैं जो कि कर सकते हैं। आगे बात करते हैं नीति आयोग को लेकर। रिसेंटली दोस्तों चौथे साल के अंदर लगातार फोर्थ ईयर कॉन्जिक्यूटिवली दोस्तों केरला जो है ना वो नंबर वन के ऊपर है जो कि रहा है अगर हेल्थ इंडेक्स के बारे में बात करें तो। इस बार दोस्तों जो लास्ट नंबर पे रहा है सबसे बुरे हालात वो किसके, उत्तर प्रदेश के हैं जो कि बताए गए हैं। केरला ने टॉप किया स्टेट में हेल्थ इंडिकेटर में, उत्तर प्रदेश ने बॉटम में। हेल्थ इंडेक्स एक पार्ट है रिपोर्ट जो कि कमीशन करी जाती है नीति आयोग के द्वारा। इसमें कई सारी पार्टीज है।
ये रिपोर्ट सिर्फ नीति आयोग के द्वारा नहीं आती, नीति आयोग हो गया, वर्ल्ड bank हो गया और union health and welfare ministry हो गया हमारे, ठीक है, इन सबके द्वारा मिलकर है जो कि इस रिपोर्ट को बनाई जाती है। इसके अंदर केरला नंबर वन पे है, सेकंड नंबर पे आपके तमिलनाडु है, थर्ड के ऊपर तेलंगाना है। ओके, इसको हेल्थ इंडेक्स को प्रिपेयर जो किया जाता है वो पैरामीटर्स रखे जाते हैं जिसमें तीन ब्रॉड डोमेन है जो कि रखे जाते हैं। एक तो हेल्थ आउटकम यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं आपको लिख देता हूं यहाँ पे। एक तो आपके हेल्थ के आउटकम क्या क्या है, ये पहला क्राइटेरिया है। इसको और सब डिवीजन किया हुआ है, लेकिन मेजरली मेजरली जो है हेल्थ आउटकम हो गया। इसके अलावा गवर्नेंस एंड इंफॉर्मेशन, एक आपके गवर्नेंस कैसा कर रहे हो, तीसरा इंफॉर्मेशन। ये तीन क्राइटेरिया को और फर्दर डिवाइड किया गया है, लेकिन इन तीन मेजर ब्रॉड डोमेन को यहाँ पे इंक्लूड है जो कि किया जाता है। ठीक है गाइस, जैसे कि हेल्थ इनकम, हेल्थ आउटकम के अंदर आपके मोर्टेलिटी रेट हो गई, अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट हो गई, सेक्स रेशियो हो गया। वैसे गवर्नेंस के अंदर आपकी डिलीवरी हो गई मेडिकल सिस्टम की, सीनियर ऑफिसर कैसे काम करते हैं, कैसे लोगों को ट्रीट करते हैं, बहुत सारी चीजें हो गई। ठीक है, उसी तरीके से मेडिकल फैसिलिटीज कैसी है, बर्थ और डेथ सर्टिफिकेशन, टीबी का ट्रीटमेंट कैसे हो रहा है, एचआईवी का कैसे हो रहा है, मलेरिया का कैसे हो रहा है, जो बेसिक आपके जो डिजीज है उनका ट्रीटमेंट कैसा हो रहा है। तो ऐसे तीन कैटेगरी के अंदर इसको डिवाइड किया गया है, समझ गए। चलिए, तो इसके अलावा उसके बाद में है आपके तेलंगाना के बाद आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, ये टॉप पांच के अंदर है जो कि यहाँ पे बताए गए हैं। इसके अलावा लास्ट में बात करें तो लास्ट जो है थर्ड लास्ट है एमपी, सेकंड लास्ट बिहार और सबसे लास्ट के अंदर यूपी है जो कि यहाँ पे बताया गया है। ठीक है गाइस, ये रैंकिंग है जो कि बताई गई है। आगे बात करते हैं नीति आयोग की 2015 के अंदर फॉर्मेशन हुआ। प्लानिंग कमीशन पहले हुआ करता था, उसको डिसॉल्व करके नीति आयोग का फॉर्मेशन हुआ। 400 करोड़ के आसपास का बजट है और नरेंद्र मोदी जी चेयरपर्सन, हमेशा नीति आयोग के या प्लानिंग कमीशन के जो भी चेयरपर्सन हमेशा रहते हैं वो प्रधानमंत्री रहते हैं। ये एक डी फैक्टो हेड है जो कि बनते हैं हमेशा कोई भी प्रधानमंत्री। राजीव कुमार है जो कि अभी वाइस चेयरमैन है। इसके अलावा अमिताभ कांत है जो कि अभी यहाँ पे सीईओ है, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग जो है इसकी गवर्निंग बॉडी है। आगे बात करते हैं पेज नंबर सात। यहाँ पे जो डिस्कस किया गया है वो रेलवेज के बारे में बात की गई है कि कैसे पिछले पांच सालों में रेलवे का जो ऑपरेटिंग रेशियो है वो खराब होता जा रहा है, रेलवे लॉस में जाता जा रहा है। ऑपरेटिंग रेशियो के बारे में बात करी गई है। ऑपरेटिंग रेशियो होता क्या है? आपने सौ रुपए अर्न करने के लिए रेलवे ने कितने पैसे एक्सपेंस एक्सपेंडिचर कितने पैसे खर्च करे उसको ऑपरेटिंग रेशियो बोलते हैं। जैसे कि अगर मैंने मान लो सौ रुपए कमाने के लिए अगर मैं एक सौ दस रुपए लगा रहा हूं तो यानी कि लॉस में हूं। अगर मैं सौ रुपए कमाने के लिए नब्बे रुपए लगा रहा हूं तो यानी कि ये दस रुपए प्रॉफिट में हूं। तो जितना ऑपरेटिंग रेशियो कम होता है उतना बेहतर होता है। तो यहाँ पे यही चीज है जो कि यहाँ पे बताई गई है कि रेलवे का जो स्पेंडिंग है ना, ओके, फाइनेंशियल ईयर 1920 के अंदर वो बहुत ज्यादा हो गई है स्पेंडिंग, और कैग की रिपोर्ट है जो कि आई है। जबकि इसके अंदर दोस्तों एक चीज जो है वो कम इंक्लूड करी गई है। कैग ने बताया कि पेंशन का जो पेमेंट है ना वो तो इसके अंदर एक्सक्लूड कर दिया गया है।
ओके, उसके बाद में भी जो ऑपरेटिंग रेशियो है वो काफी हाई है। अगर ये भी इंक्लूड कर देंगे तो Railway के काफी बुरे ऑपरेटिंग रेशियो है जो कि हो जाएंगे। तो कैग के द्वारा रिपोर्ट है जो कि आई है, कैग ने बताया फाइनेंशियल ईयर 15 के बाद में कंसिस्टेंटली जो है वो प्रोजेक्ट की जो अर्निंग्स है Railway की वो कम होती जा रही है और सबसे ज्यादा नुकसान 2020 के फाइनेंशियल ईयर में हुआ है पिछले छह सालों के अंदर। और इसका कारण तो आपको मालूम ही है कोविड भी है, क्योंकि कोविड के अंदर टेल लास्ट ईयर का तो जो प्रॉब्लम है वो कोविड एक जेन्युइन प्रॉब्लम है, क्योंकि ट्रेन कई महीनों तक बंद रही, लोगों ने टिकट नहीं खरीदा, लोगों ने आए गए नहीं, ट्रांसपोर्टेशन नहीं हुआ। तो 2020 की तो है, लेकिन पिछले पांच सालों से ये नंबर है जो कि फॉल होता हुआ आ रहा है। तो यहाँ पे ये सब बताया गया है, ये देखिए ये ऑपरेटिंग रेशियो है जो कि यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो रिकॉर्ड हाई 98.44% है जो कि फाइनेंशियल ईयर 18 में पहुंचा और उससे भी ज्यादा नीचे है जो कि अभी पहुंच गया है। इससे पहले अगर आप देखोगे तो ये 95 के आसपास था 2011 के टाइम पे, 14 के टाइम पे 96, 94 के आसपास था और अभी ये 98 से भी ऊपर है जो कि पहुंच चुका है यहाँ पे, ठीक है। पैसेंजर का किलोमीटर और ये सब यहाँ पे डिस्टेंस बताया गया है। ये अर्निंग्स बताई गई है कि कैसे अर्निंग्स है जो कि कम होती जा रही है, ऑपरेटिंग रेशियो ज्यादा हो रहा है, उसकी वजह से लॉकडाउन का इंपैक्ट यहाँ पे डायरेक्टली देखने को मिल रहा है आपको। ये देखिए एक साल के अंदर ये लॉकडाउन का इंपैक्ट तो यहाँ पे डायरेक्टली आपको देखने को मिल सकता है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 10। यहाँ पे दोस्तों हमारे लिए डिप्टी जो एनएसए है उनके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा तो कुछ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। ओमिक्रॉन के केसेस नियर बाय 600 के आसपास इंडिया के अंदर पहुंच गए। यहाँ पे अगर हम बात करें तो विक्रम मिश्री, विक्रम मिश्री जी दोस्तों आपको मालूम होगा रिसेंटली पहले अभी एम्बेसडर हुआ करते थे इंडिया टू चाइना और अभी वहां से उनको उनका कार्यकाल तीन साल का पूरा हो गया था, उनको इंडिया बुलाया गया और अभी डिप्टी एनएसए जो कि बनाया गया है विक्रम मिश्री जी को, जो कि लास्ट वीक ही जो है वो दिल्ली वापस लौटे हैं चाइना से, डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है जो कि बनाया गया, अजीत डोभाल जी के साथ में मिलकर है जो कि ये काम करेंगे, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो संभालने वाले हैं। ओके, एक जनवरी से अपना टेन्योर है जो कि यहाँ पे वो करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इसके अलावा दो डिप्टी जनरल और यहाँ पे अपॉइंट करे गए हैं, जैसे कि एक और फॉर्मर एम्बेसडर टू रशिया थे पंकज सरन, उनका टाइम पीरियड एंड होगा। ओके, इसके अलावा राजेंद्र खन्ना है और एक और यहाँ पे पर्सन है दत्तात्रेय जी, ये दोनों और डिप्टी एनएसए यहाँ पे उनके साथ में मिलकर है जो कि काम करने वाले हैं, ठीक है। चलो तो ये वाली बात हो गई है। इसके अलावा इसके अंदर कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो एनएसए जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पेपर में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के बारे में पूछते हैं, डिप्टी के बारे में इतना नहीं पूछते। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक appointment committee of the cabinet जो एसीसी है जिसके हेड प्रधानमंत्री होते हैं, Defence मिनिस्टर है, सीडीएस है, वो सब लोग मिलकर है जो कि इनका अपॉइंटमेंट करते हैं। सबसे पहले ब्रिजेश मिश्रा जी थे जो कि एनएसए बने थे 1999 के अंदर ही इसका क्रिएशन है जो कि हुआ है। 1.62 लाख रुपीस पर मंथ है जो कि इनकी सैलरी होती है।
ओके, चलो, ये मेंबर होते हैं Defence प्लानिंग कमेटी के, चेयरपर्सन होते हैं उसके, तो बल्कि स्ट्रेटेजिक पॉलिसी ग्रुप के चेयरमैन है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी होते हैं। जो एनएसए बनता है वो ऑटोमेटिकली एनएसए जो काउंसिल है उसका चेयरपर्सन बन जाता है। सबसे पहले ब्रिजेश मिश्रा जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे दोस्तों इस पोजीशन को क्रिएट है जो कि किया गया था, है ना। ये परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव भी थे हमारे यूएन के, प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी थे अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे। फिर हमारे जे एन दीक्षित बने, नारायण साहब बने, शिवशंकर मेनन बने और अजीत डोभाल जी बने। ओके, तो ये सारे के सारे आप अभी तक पांच टोटल हमारे एनएसए हैं जो कि देश में रहे हैं। चलो, ये देख सकते हो आप, डिप्टी एनएसए की बात करें तो अभी देखिए डिप्टी एनएसए काफी सारे हैं और अभी तो खैर तीन हो गए टोटल, बाकी रिटायर हो गए, अभी तीन है इसके अंदर, और इससे पहले भी काफी सारे हुआ करते थे। आगे बात करते हैं पेज नंबर 11। पेज नंबर 11 की बात करें तो यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे वो हम लोग बात करेंगे मॉडर्न डे डार्विन को लेकर। इजराइल अपना फोर्थ डोज है जो कि कोविड वैक्सीन का ट्रायल के ऊपर लेके आ रहा है। ओके, फोर्थ डोज है जो कि इसराइल यहाँ पे लेके आ रहा है। इसके अलावा दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक तो ये वाले भी आई बहुत, एक और यूएई के द्वारा फैसला दिया गया। यूएई के अंदर बहुत ही अजीबोगरीब रूल था पहले एक, कि जो भी नॉन मुस्लिम है ना वो अपनी शादी रजिस्टर नहीं करवा सकते, बहुत ही अजीबोगरीब रूल था। लेकिन अभी उन्होंने रिसेंटली इसको चेंज कर दिया है। यूएई ने इशू किया है first civil marriage licence for a non Muslim couple. Okay, तो यूएई आपने बोला है कि 90% जो है यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 10 मिलियन जो पॉपुलेशन है उसके अंदर उनको काफी लोग बाहर के हैं, काफी अलग-अलग जगह से आए हुए हैं, अलग-अलग कम्युनिटीज से हैं। तो अभी जरूरत है कि हमारे यहाँ पे चीजें बदल गई है, तो हमें क्या करने की जरूरत है, लॉज को ही बदलने की जरूरत है, मॉडर्नाइज करने की जरूरत है। तो एक कैनेडियन कपल है जिसने सबसे पहले यहाँ पे हमने मैरिज है जो कि रजिस्टर करी है और फर्स्ट नॉन मुस्लिम कपल है जो कि यहाँ पे बन गया है। ठीक है, बहुत ही अजीब गरीब लॉ है, लॉ था पहले यहाँ पे। आगे बात करते हैं एडवर्ड विल्सन को लेकर। एडवर्ड विल्सन दोस्तों एक बहुत ही फेमस यूएस के साइंटिस्ट है, प्रोफेसर है, ऑथर है जो कि माने जाते हैं, जिन्होंने दोस्तों बहुत काम किया है और सेल के ऊपर, ओके, इवोल्यूशन के ऊपर, और इनको मॉडर्न डार्विन जो है वो बताया जाता है। 92 की एज के अंदर है जो कि इनकी डेथ हुई है। ठीक है, इनकी एक अपनी फाउंडेशन भी है, उनके द्वारा अनाउंसमेंट है जो कि किया गया। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर रह चुके हैं, वर्ल्ड के लीडिंग अथॉरिटी है जो कि दोस्तों चींटियां होती है ना, आंट, और उनके बिहेवियर के ऊपर ये काम कर रहे हैं। ठीक है, इसके चींटियों के बिहेवियर पे तो आपने भी बहुत काम किया होगा बचपन में, है ना। बचपन के अंदर जब हम लोग बिल्कुल फालतू बैठे रहते हैं तो ये देखते रहते हैं कि चींटियां आपस में मिलती हैं, है ना, आपस में पता नहीं क्या करती है, किस करती है, हाय हेलो बोलती है, पता नहीं क्या करती है, उसके बाद में टकरा के चली जाती है, है ना। बचपन में बहुत ज्यादा नोटिस करते हैं छोटे बच्चे जो होते हैं ना इन चीजों को, कि ये चींटियां आपस में मिलती क्यों है। <laughs> मेरे को भी बहुत क्यूरियोसिटी थी कि चींटियां आपस में मिलके क्यों जाती है। बाद में थोड़ा पढ़ा तो उसके बाद में पता लगा आपस में होता क्या है कि ये एक दूसरे की जो स्मेल है ना उसको, उसको देखते हुए चलती है, उसके पीछे पीछे जो है वो लाइन बना के चलती है। जो सामने से आ रही होती है चींटी, वो एक चींटी को डेंजर के बारे में बताती है और खाने के बारे में बताती है। ओके, कि जहां पे वो तो आ रही होती है और वो उसी डायरेक्शन में जा रही होती है, तो एक चींटी दूसरी चींटी को जो है वो किसी भी चीज के फूड के बारे में या वहां पे डेंजर के बारे में इंफॉर्मेशन है जो कि दे रही होती है, ताकि वो आगे जाके उसको प्रॉब्लम है जो कि नहीं हो। इतनी समझदार है जो कि चींटियां भी होती है। ओके, मतलब बहुत ही डिफिकल्ट डिफिकल्ट बिहेवियर्स होते हैं। आपको मालूम होगा बी जो होती है मधुमक्खी, उनकी एक क्वीन होती है, उसके पीछे वो लोग कुछ भी करने को तैयार हो जाती है। मालूम है ना मधुमक्खी का एक क्वीन होती है। तो जैसे कि अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था, एक छोटी सी न्यूज थी कि मधुमक्खी बहुत सारी हजारों मधुमक्खी एक गाड़ी के पीछे चिपकी रही दो तीन दिन तक, मतलब है ना, बहुत उनको हटाने की कोशिश करी गई लेकिन वो हटी नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी क्वीन थी वो जो गाड़ी में बंद हो गई थी, तो उसको सेव करने के लिए हजारों मधुमक्खियां गाड़ी के ऊपर चिपकी हुई थी। <laughs> मतलब बहुत ही अजीब हो गए। तो इन्होंने इसके ऊपर बहुत काम किया। एंटोमोलॉजिस्ट बोलते हैं इस, इस काम को, अगर आप इस चीज में अपने करियर बनाते हो तो। तो इंसेक्ट के ऊपर सोशल इंटरेक्शन, बर्ड का, मैमल का, ह्यूमन का, है ना, उनके बिहेवियर का, सोशो बायोलॉजी बोलते हैं जब आप इनकी बिहेवियर के ऊपर स्टडी करते हो। कई सारे साइंटिफिक पेपर, तीन से ज्यादा किताबें इन्होंने लिखी है, है ना। प्रिट्जर पुलित्जर प्राइज नॉन फिक्शन के लिए इनको 1978 में ह्यूमन नेचर किताब है, द एंट है, उसके लिए मिल चुका है। तो काफी फेमस पर्सन है जो कि रहे हैं। और जैसे कि डार्विन ने इवोल्यूशन के बारे में बात करी, ह्यूमन नेचर के बारे में बात करी, बहुत ही जबरदस्त बातें बोल के गए थे डार्विन, चार्ल्स डार्विन। जब उस टाइम पे तो उनकी बातों को गलत बताया गया, लोगों ने काफी प्रोटेस्ट किया, लेकिन बाद में लोगों को समझ आई बंदा सही बोल के गया था। Survival of the fittest, okay, theory of natural selection, कुदरत अपना खुद निर्माण करे तो बेहतर रहेगा, जो फिट रहेगा वही सर्वाइव करेगा, ऑब्वियस बात है। तो ये सब बातें आज भी और आज से एक हजार साल बाद भी लागू रहेगी हमेशा, है ना। चलो ठीक है, ऑल राइट। सोशियो बायोलॉजी के नाम की एक किताब भी उन्होंने 1975 के अंदर है जो कि लिखी थी। आगे बात करते हैं अडानी को लेकर। अडानी ग्रुप ने दोस्तों प्रिपरेशन कर ली है और पहला शिप जो है वो कोल का, कोल कार्गो का ऑस्ट्रेलिया से जो है वो आने वाला है। मोस्ट कंट्रोवर्शियल माइन है जो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर मानी जाती है। सात साल तक मतलब इस कैंपेन को, आ, ये सात साल पहले इस प्रोजेक्ट की शुरुआत करी गई थी, लेकिन वहां पे जिस कोल माइन से अडानी काम कर रहे थे, जो टेंडर मिला था, जब मोदी जी आए थे सत्ता के अंदर, तब सबसे पहला काम जो हुआ था आ, वो यही हुआ था कि सबसे पहले देश के अंदर कैंपेनिंग जो इनिशिएटिव्स वो बाद में होते, सबसे पहले यही हुआ था कि अडानी को एक ऑस्ट्रेलिया के अंदर माइन का अलोकेशन हुआ था काम करने के लिए। उसके बाद वहां पे बहुत सारे क्लाइमेट एक्टिविस्ट थे, उन्होंने इस काम को नहीं होने दिया। सात साल बीत गया, फाइनली जो है अब ये काम है जो कि स्टार्ट हो रहा है। ओके, तो फॉसिल फ्यूल से दुनिया दूर जाने की बात कर रही है, लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ी जीत है जो कि अडानी की हुई है। यहाँ पे मोस्ट कंट्रोवर्शियल माइन में से फर्स्ट कोल का कार्गो है जो कि इंडिया की तरफ आएगा। ओके, कर्मी करमाइकल माइन है, क्वींसलैंड स्टेट के अंदर है और यहाँ पर थर्मल कोल माइन जो कि ऑस्ट्रेलिया में बिल्ड करी जाती है, वर्ल्ड का बिगेस्ट कोल एक्सपोर्टर है, मतलब जहाँ से यहाँ से चीजें जाती है, सप्लाई होती है। तो इंडिया के अंदर जो पावर प्लांट है ना उनके अंदर सप्लाई है जो कि वहां से होगी। बहुत ही हाई क्वालिटी कोल है मतलब जो कि इस माइन से लिया जाएगा। क्वींसलैंड वाला जो एरिया है उसी के पास में गोल्ड कोस्ट है ना, उसके पास में ये माइन है जो कि देखने को मिलती है, ठीक है। चलो 2010 मतलब इनफैक्ट बहुत ही पुराना प्रोजेक्ट है। 2010 के अंदर ये प्रोजेक्ट है जो कि आया था, इसकी शुरुआत 14-15 के टाइम पे इसको अलोकेशन हुआ था। 60 मिलियन टन एक ईयर के अंदर जो है 400 किलोमीटर का रेल से लेके 11 बिलियन डॉलर के आसपास का ये प्रोजेक्ट है। ओके, 2018 के अंदर ये कम करके इसको 10 मिलियन टन इन ईयर कर दिया गया था। स्टॉप अडानी कैंपेन है जो कि बहुत सारे क्लाइमेट एक्टिविस्ट के द्वारा वहां पे चलाया गया था। आगे बात करते हैं इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। ये आपका फ्रंट पेज है जहां पे इंपॉर्टेंट जो है वो कुछ भी नहीं है, जनसत्ता में भी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। एक इंपॉर्टेंट बात है जो कि नासा के डार्ट मिशन को लेकर, डार्ट मिशन की शुरुआत हो चुकी है। दो वीक लॉन्च करने के बाद में पहली फोटो है दोस्तों जो कि अभी डार्ट मिशन की यहाँ पे देखने को मिली है। दो वीक के लॉन्च के बाद में नासा का जो डबल एस्ट्रॉइड रीडायरेक्शन टेस्ट, जिसको नाम दिया गया है DART, फुल फॉर्म याद रखिएगा, डबल एस्ट्रॉइड रीडायरेक्शन टेस्ट। जो भी अगर एस्ट्रॉइड अर्थ की तरफ इन फ्यूचर में आता है तो हमारे क्या करेगा, इस मिशन के माध्यम से हम उसको डिफ्लेक्ट कर सकते हैं और हमारी अर्थ से दूर है जो कि कर सकते हैं, समझ गए। तो पहली इमेज है जो कि इसने यहाँ पे भेजी है और टारगेट के ऊपर एक साल बाद में जो है ये पहुंचेगा। डार्ट मिशन क्या है, एम क्या है, न्यूली डेवलप्ड टेक्नोलॉजी है जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, क्रैश कर सकते हैं किसी भी एस्ट्रॉइड को और उसके डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। अभी जो भेजा गया है एक लो कॉस्ट स्पेसक्राफ्ट भेजा गया है जिसका 610 केजी का है और 550 केजी जो है वो इंपैक्ट के टाइम पे इसका वेट है जो कि रहेगा। इसमें 10 केजी जीनॉन भी यूज करी गई है, है ना, जिससे जो है वो डेमोस्ट्रेट किया जाएगा कि किस तरीके से ये काम है जो कि यहाँ पे होने वाला है। एक्चुअली के अंदर अब ये लोग किसको जो है वो हिट करने वाले हैं इस मिशन के तहत, ये भी एक अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग बात है और सवाल है कि किसको हिट करेंगे। तो देखो बात ऐसी है कि हमारे यहाँ पे एक एस्ट्रॉइड है, ठीक है, इसका नाम मैं आपको बताता हूं, इसका नाम कहाँ गया, एक एस्ट्रॉइड है, है ना, उसी का एक छोटा सा पार्ट है डायडमोज, उसको हिट है जो कि ये करने वाले हैं। तो spacecraft carries a high resolution imager भी है जिसको डायडमोज नाम दिया गया है और ये सारे के सारे रियल इमेजेस ड्राको है जो कि ये भेजेगा, ड्राको नाम से ये सारे के सारे इमेजेस है। ओके, ये हमें रियल टाइम में जो कि भेजेगा कि कैसे इंपैक्ट होने वाला है, कैसे जो है इसके ऊपर अटैक होने वाला है। तो यहाँ पे सरफेस जो है वो डायमोर्फोस करके है, उसके सरफेस के ऊपर हिट है जो कि ये करने वाला है। इसके अंदर एक छोटी सी सैटेलाइट और लगा रखी है क्यूबसेट नाम की, जो कि इमेजेस और कैप्चर करके हमें मदद करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक छोटा सा डायमोर्फोस करके एक, एक, एक एस्ट्रॉइड है जिसको ये हिट करने वाला है। इसका 160 मीटर का डायमीटर है और 11 मिलियन किलोमीटर अवे अर्थ से दूर जो है ये उसको हिट करेगा, है ना। और डायमोर्फोस के ही एक छोटा सा ये जैसे कि एक डायडमोस करके एक एस्ट्रॉइड है, इसी के आसपास है ना एक और एस्ट्रॉइड घूम रहे हैं जिसका नाम है डायमोर्फोस। इसको अटैक है जो कि ये करने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक बड़ा एस्ट्रॉइड है, इसी के ही पास में ये वाला एक और है, इसको ही हम लोग जो है वो क्या करेंगे, डार्ट से हिट करवाएंगे। ये हमारे अर्थ से कितना 11 मिलियन किलोमीटर दूर है, समझ गए। ये देखिए इसकी जो अगर मैं बात करूं ना कितना बड़ा है, तो आप ये देख सकते हो पिरामिड ऑफ गीजा है ना इतना बड़ा ही है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी से भी मतलब बहुत ज्यादा बड़ा है जिसको हम लोग हिट करने वाले हैं। तो ऐसा नहीं कि कोई बहुत छोटा सा ऑब्जेक्ट है जिसको हिट करने वाले हैं, बहुत ही बड़ा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं राइट टू बी फॉरगेटन। आपको मालूम है ना ये राइट टू बी फॉरगेटन वाला काफी मुद्दा है जो कि चल रहा है। अगर किसी को सजा हो गई है किसी भी काम की, तो फॉर एग्जाम्पल कुछ भी ले लो यार, जैसे कि कोई भी ले लो, जैसे कि मान लो एक रामलाल नाम का एक आदमी है, है ना, उसने आ, जो है क्या हुआ, उसकी कोई रोड के ऊपर लड़ाई हो गई और वो बहुत ज़्यादा पिटाई हो गई, और लड़ाई जो हुई उसकी वजह से उसको 2-3 महीने की सज़ा भी हो गई। किसी भाई साहब ने क्या किया, वीडियो रिकॉर्ड किया और उसका पिटाई का यूट्यूब पर डाल दिया। अब डेली जो है मिलियंस ऑफ व्यूज हो रहे हैं उसके पिटते हुए के। अब वो बेचारा क्या करेगा, जब भी यूट्यूब खोलेगा उसको रिकमेंडेशन में यूट्यूब अपना वीडियो दिखाएगा <laughs> समझ गए। तो ऐसा एक बार पहले हुआ था, अभी इलेक्शन से पहले हुआ था, आपको याद होगा कि बहुत सारे सेलिब्रिटीज का कोबरा पोस्ट करके एक, एक, एक न्यूज़ वो है, हाँ, एक एजेंसी है जर्नलिज्म की, जर्नलिस्ट की एजेंसी है, तो उन्होंने स्टिंग ऑपरेशन करे थे। बहुत सारे सेलिब्रिटीज के पास जाते थे और बोलते थे कि भाई आप सोशल मीडिया पे हमें सपोर्ट करो, हम आपको पैसे दे देंगे। तो बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने हाँ बोला था, उसमें तनुश्री दत्ता, सोनू सूद थे, उन्होंने बोला हाँ 2 करोड़ रुपए दे दो मैं प्रमोट कर दूंगा बीजेपी को, और किसी ने बोला मैं कांग्रेस को कर दूंगा। सब पैसे लेके मतलब फेक पब्लिसिटी करने को रेडी हो गए थे। जब इलेक्शन कैंपेन चल रहे थे तब उनके बारे में कोई सर्च तो यूट्यूब उनको वही दिखाता था वीडियो। <laughs> तो अब लोगों का क्या कहना है कि जिनको अगर सजा मिल चुकी है उनको ये भूलने का अधिकार होना चाहिए कि यार देखो हमें बार बार रिकमेंडेशन में मत दिखाओ, सोशल मीडिया में मत दिखाओ, हो गई ना सजा हमको, बात खत्म हो गई ना, मतलब अब बार बार क्यों दिखा रहे हो। तो ये राइट टू बी फॉरगॉटन जो है ये वही है। तो कई सारे लोगों ने पिटीशन तैयार कर रखी है कि भैया सोशल मीडिया से कंटेंट है जो कि इसको रिमूव कर दो, या घूम फिर के बार बार हमारे पास आता है, समझ गए। और पता होता भी यही है कि आपके पॉजिटिव काम आपको नहीं दिखाए जाते, आपके नेगेटिव काम जो है ना वो गूगल के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर सबसे पहले दिखाए जाते हैं। आपने 10 अच्छे काम करे हो उसको कोई नहीं देखेगा, एक बुरा काम करे हो उसके मिलियंस में तो व्यूज जाएंगे <laughs> उसके, ठीक है। जितने कंट्रोवर्शियल, जितनी मिर्ची मसाला होता है उतना ही ज्यादा व्यूज है जो कि जाता है, ये देखा होगा आपने। तो ऐसे लोगों की बड़ी समस्या हो गई थी, है ना। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने बोल दिया दिल्ली हाईकोर्ट को, तो गवर्नमेंट से पूछा था, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट से कोर्ट ने कि भैया क्या करना है इन मुद्दों का। सेंट्रल गवर्नमेंट ने देखो बोला कि देखो बात सही है, राइट टू फॉरगॉटन जो है वो राइट टू प्राइवेसी का पार्ट है जो कि आर्टिकल 21 के अंदर आता है, लेकिन ये प्रैक्टिकल नहीं है कि हम लोग कितना किस किस का कंटेंट है जो कि हटाते रहेंगे, किस किस को रोकते रहेंगे। ओके, तो इन्होंने जो है इस तरीके को साफ तौर पे जो है इसको नेग्लेक्ट कर दिया और बोल दिया कि कोई लीगल प्रिंसिपल भी जो है वो नहीं है, इसको बैक करने के लिए हमारे संविधान में भी कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसको डायरेक्टली जो है वो बोल दिया कि जैसे चल रहा है वैसे चलने तो कोई लोड नहीं है। कुछ लोगों ने जो पिटीशन लगाई थी उनका ये कहना था कि भाई यूरोपियन कंट्रीज में भी तो होता है ऐसा, हमारे यहाँ पे भी इसको इंप्लीमेंट कर दो। तो भाई यहाँ पे देखो अभी तक हमारे आर्टिकल 21 के अंदर जो है वो इसको इंक्लूड किया गया, लेकिन इसको लेकर कोई स्पेशल कोई लॉज या फीचर्स है जो कि अभी तक अवेलेबल नहीं है, ठीक है। कई सारी पिटीशन लगी हुई है। तो यूरोपियन यूनियन के जनरल डाटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन है 2015 में रशिया के अंदर भी आ चुका है कि सर्च इंजन को फोर्स किया जाता है कि कोई भी पर्सनल इंफॉर्मेशन जो है ना, ओके, उसको रिमूव किया जाए अगर किसी को सजा हो चुकी है, वो मुद्दा खत्म हो चुका है तो। इस तरीके से यूरोपियन कंट्रीज में भी होता है कई जगह पे। आगे बात करते हैं 110वीं एनिवर्सरी को लेकर, है ना। तो 110वीं एनिवर्सरी जो है वो फर्स्ट टाइम दोस्तों जब हमने जनगण मन जो है वो गाया था, नेशनल एंथम को हमने, उसकी 110वीं एनिवर्सरी है जो कि मनाई गई। ओके, तो 27 दिसंबर को क्या हुआ था, 127 दिसंबर वो डे था जब पहली बार जनगण मन दोस्तों 1911 के अंदर आईएनसी की कॉन्फ्रेंस के अंदर कलकत्ता के अंदर है जो कि गाया गया था, पब्लिकली गाया गया था। ओके, जनगण मन को हमने अडॉप्ट किया नेशनल एंथम कब, 24 जनवरी 1950 को। रवींद्रनाथ टैगोर दोस्तों उन्होंने भारत भाग्य विधाता जो बनाया था, कंपोज किया था, उसका फर्स्ट स्टैंजा है जो कि हमारा नेशनल एंथम है जो कि इंक्लूड किया गया। ओके, बांग्लादेश का भी है टैगोर का ही, और अपने यहाँ पर इनका भी, अपने भी टैगोर का ही है। तो लाइन जो नेशनल एंथम की वो ओरिजिनली जो है वो रागा थी, राग अहिल्या बिलावल ओरिजिनली इसके अंदर सेट करी गई थी। फर्स्ट वर्जन जो गा, आ, गाया गया वो मैंने आपको बता चुका हूं 1911 के अंदर कलकत्ता के आईएनसी सेशन के अंदर। 1942 में जो है वो फर्स्ट टाइम परफॉर्म किया गया था जर्मनी के अंदर भी, हालांकि इसको प्रॉपर तरीके से नहीं गाया गया था, लेकिन इसका परफॉर्म जो है वहां पे इंडिया के आउट ऑफ इंडिया जो है जर्मनी में किया गया था, हैमबर्ग के अंदर। जनगण मन जो है वो नेशनल एंथम 24 जनवरी को डिक्लेयर किया गया और बावन सेकंड का जो है वो लॉ में अडॉप्ट है जो कि इसको किया हुआ है ऑफिशियल वर्जन को। सुभाष चंद्र बोस ने भी दोस्तों फ्री ट्रांसलेशन के लिए इसको बोला था, जो संस्कृत वाला जो बंगाली वर्जन है ना उसको हिंदुस्तानी के अंदर, हिंदुस्तानी फॉर्म में, तो कैप्टन आबिद अली थे अपने आईएनए के, उन्होंने इसका शुभ सुख चैन नाम का एक वर्जन है जो कि रीशेप किया था। आर्टिकल इक्यावन ए के अंदर भी है दोस्तों हमारे फंडामेंटल ड्यूटी है कि हर एक सिटीजन को हमारे रेस्पेक्ट करने चाहिए आइडल्स की, इंस्टीट्यूशंस की, नेशनल फ्लैग की, नेशनल एंथम की, हमारे नेशनल सिंबल्स की। ओके, चलिए आगे बात करते हैं।
एंटी डंपिंग ड्यूटी, ये वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा। क्या होता है देखो कि कई बार है ना, आ, देखो अगर आपने कल को आपको कोई फैक्ट्री लगानी है मैन्युफैक्चरिंग की, आप कुछ भी लगा लो, आप ये लगा लो, आप इसको लगा लो, उसको इसी पेन लगा लो। अब आप पेन क्या करोगे, आप कोशिश करोगे यार कि इंडिया में इस पेन को बनाता हूँ सस्ते सस्ते में और इंडिया में बेचता हूँ और इंडिया से एक्सपोर्ट करता हूँ। आपने बनाना चालू किया, इसकी कॉस्टिंग आ गई बीस रुपए, आप इसको बेच रहे हो तीस, आप इसको इक्कीस रुपए में बेच रहे हो, एक रुपए प्रॉफिट में बेचने को तैयार हो। फिर आपको पता लगा कि यार चाइना में तो ये दस रुपए में बन रहा है, चाइना में इसकी मैन्युफैक्चरिंग की कॉस्ट दस रुपए में आ रही है, अगर मैं इसको इंपोर्ट भी करवा लूंगा तो पांच रुपए और लग जाएंगे, अगर इसका ट्रांसपोर्टेशन भी करवाऊंगा अगर मेरी फैक्ट्री तक या मेरे स्टोरेज तक दो रुपए और लग जाएंगे, तो मेरे को तो सत्रह रुपए का ही पड़ रहा है, तो मेरा प्रॉफिट चार रुपए का बचेगा। आप क्या करोगे, अरे छोड़ो ना, यहाँ पे क्यों मैन्युफैक्चरिंग करनी, चाइना से मंगवा लो, हो गया काम। इंडिया के अंदर मैक्सिमम जो इलेक्ट्रॉनिक की चीजें हैं वो इसी वजह से चाइना से आती है, क्योंकि हम लोग जब यहाँ पर भी मैन्युफैक्चरिंग करने की कोशिश करते हैं तब भी उसकी कॉस्ट कटिंग नहीं होती है। चाइना के अंदर क्या है कि लेबर जो है वो स्किल्ड है, उसके अलावा रॉ मटेरियल, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर इतना ज़्यादा बना हुआ है, इतने बल्क में क्वांटिटी के अंदर वो काम करते हैं कि उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो कम हो जाती है। उसके ऊपर टैक्सेस भी मिला लोगे ना तब भी वो जाके सस्ती पड़ती है। तो क्या होता है कि डोमेस्टिक मार्केट खराब होता है इससे। अब मान लीजिए कोई इंडिया में बना रहा है, उसका तो बीस रुपए में कॉस्टिंग आ रही है, चाइना से मंगाया तो सत्रह रुपए में। तो सरकार क्या करती है, ये चाइनीज आइटम है, चाइनीज गुड है, सत्रह रुपए में पड़ रहा है, इंडिया के अंदर आपने बनाया इसको बीस रुपए में पड़ रहा है, तो सरकार क्या करती है, इसको बीस के बराबर लेके आती है, इसको बीस रुपए के ऊपर तीन रुपए इसका क्या करेगी, डंपिंग ड्यूटी इसके ऊपर लगा देगी, एंटी डंपिंग ड्यूटी, ताकि क्या हो सके, इंडियन मार्केट के बराबर इसकी प्राइस है जो कि आ सके, ताकि डोमेस्टिक मेकर जो है ना उनको नुकसान ना हो। समझ गए मेरी बात? ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी डंपिंग ड्यूटी है जो कि कहते हैं। तो जो डी, डीजीटीआर है, जो director general of trade remedies है, उसने रिकमेंडेशन दिया है कि एंटी डंपिंग ड्यूटीज लगाई जाए पांच चीजों के ऊपर, चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर, जैसे कि एल्यूमिनियम गुड्स है, कुछ केमिकल्स हैं, और इनको पांच साल तक इनके ऊपर है जो कि लगाया जाए, ताकि डोमेस्टिक मार्केट के अंदर ये जो इतना सस्ते के अंदर आ रहे हैं ना वो नहीं आए। तो आप देख सकते हो प्राइस जो है इनकी below normal value in the Indian market, Indian market के अंदर जो वैल्यू है उससे बहुत ही बिलो आ रही है। तो इससे क्या हो रहा है, हमारे यहाँ पे डंपिंग हो रही है, सामान आ के गिर रहा है इंपोर्ट का। ओके, इससे हमारे डोमेस्टिक मार्केट को क्या हो रही है, इंजरी हो रही है। अगर आप अप्रैल से सितंबर 2021 का देखोगे ना, तो हमने जो एक्सपोर्ट किया है चाइना को 12 बिलियन डॉलर का किया है, लेकिन जो इंपोर्ट किया है चाइना से सामान वो देखो 42 बिलियन डॉलर का किया है, यानी कि हालत बहुत ही खराब। ट्रेड डेफिसिट देखो 30 बिलियन डॉलर, और ये तो मैंने एक ही क्वार्टर की बात करी है, सोचो अब चार से मल्टीप्लाई कर लूंगा तो कितना ज्यादा नुकसान है जो कि चाइना के साथ हमारे हो रहा है। Director general of trade remedies जो है ये ministry of commerce and industry के अंडर में आती है। ये कोई भी ट्रेड के अंदर जो प्रॉब्लम होती है उसको काउंटर करती है और, और उसको सेफगार्ड करने की कोशिश करती है। ठीक है, हमारे डोमेस्टिक इंडस्ट्री को कैसे Defence किया जाए उसके ऊपर एक काम है जो कि करती है। डंपिंग का मतलब मैं आपको बता ही चुका हूं, कोई भी कंट्री से दूसरे कंट्री में अगर आप प्राइस बहुत ही लोअर में दोगे तो एक तरीके से वो डंपिंग होती है, वो अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस है जो कि इसको मानी जाती है लोकल प्रोडक्शन को डिस्टॉर्ट करने के लिए। ब्रिटिशर्स भी तो ये करते थे, ब्रिटिशर्स तो और भी नेक्स्ट लेवल के मतलब वो थे, उन्होंने जो इतना बुरा काटा है ना अपने इंडिया का, वो क्या करते थे पहले के टाइम पे 100 साल पहले इंडिया से ही रॉ मटेरियल बाहर ले जाते पहले तो शिप के थ्रू, फिर वहां पे इंडस्ट्री लगा लेते हैं लंदन के अंदर, वहां पे मैन्युफैक्चरिंग कर लेते और फिर मैन्युफैक्चरिंग करके उसी सामान को इंडिया में 10 गुना रेट पे बेचते वापस से लाके। मतलब जो काम इंडिया में रॉ मटेरियल है, इंडिया में बनकर इंडिया में बिक सकता है सस्ते में, लेकिन वो ऐसा नहीं करते थे, वो सामान पहले यहां से बाहर लेके जाते, अपने इंडस्ट्रीज को ग्रोथ करते, अपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी को बढ़ाते और वहां से फिर उसको बना के कपड़े को वापस से इंडिया में लाके डबल ट्रिपल रेट में बेचते। ओके, तो ऐसा ब्रिटिशर्स करते थे और ये भी इसी तरीके से कर रहे हैं, ये खुद के कंट्री में बना रहे हैं, सस्ते में इंडिया में बेच रहे हैं। तो इसका ऑब्जेक्टिव यही होता है कि है ना, इंटरनेशनल जो भी डोमेस्टिक मार्केट है उसको बचाया जा सके, एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई इसलिए जाती है। अब डब्ल्यूटीओ के इसमें प्रोविजन क्या है, क्या डब्ल्यूटीओ अलाउ करता है कि आप किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दो? अलाउ करता है, ये करता है 5 साल के लिए, और एक्सेप्शनल केसेस के अंदर अगर आपने इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो, कुछ कर रहे हो, तो स्पेशल केसेस में 5 साल और आप बढ़ा सकते हो। इसीलिए हमने 5 साल के ऊपर लगाया क्योंकि डब्ल्यूटीओ जो है वो 5 साल तक के लिए अलाउ है, जो कि करता है एंटी डंपिंग ड्यूटी आप लगा सकते हो। 5 साल में फिर आप अपनी इंडस्ट्री को इतना कंपटीशन कॉम्पिटेंट बना दो कि वो बाहर वाले को कम्पीट कर सके, इसलिए 5 साल का टाइम है जो कि रखा गया है। आगे बात करते हैं सोया मील को लेकर। सोया मील दोस्तों एक असेंशियल कम्युनिटी है जो कि अभी सरकार के द्वारा डिक्लेयर कर दी गई है, ठीक है। देखो असेंशियल कम्युनिटी एक्ट 1955 में आया था, जिसके तहत कोई भी असेंशियल कम्युनिटी होती है, ओके, असेंशियल मतलब बहुत ही जरूरत की चीज है, जिसको सरकार बोलती है कि भाई इसको वो मत करो, आप होर्डिंग मत करो, इसको इकट्ठा मत करो, स्टोरेज मत करो, आप इसका ब्लैक मार्केटिंग मत करो, तो ये सब चीजें रोक दी जाती है। स्टोरेज, होर्डिंग का मतलब होता है स्टोरेज, आप स्टोर नहीं कर सकते ज्यादा, ब्लैक मार्केटिंग नहीं कर सकते। ये क्या होती है, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस मानी जाती है, स्टोरेज करना, ब्लैक मार्केटिंग करना। ओके, फार्मर प्रोटेस्ट इतना बड़ा क्यों हुआ? क्योंकि 3 फार्मर बिल में एक बिल यही तो बोल रहा था कि आप स्टोरेज कर सकते हो, स्टोरेज करोगे तो वही वाली, ये कौन थे अपने पृथ्वीराज कपूर वाले जो टाइम पे होता था ना इंडिया के अंदर, एक लाला हुआ करता था, गोदाउन अपना भरा रखता था, फिर गांव के अंदर महंगे में बेचता था, वो फिर एक गुंडा आता था, फिर उसका पूरा सामान लूट के गरीबों में बांटता था, <laughs> ठीक है, मतलब गुंडा नहीं, एक डाकू बन जाया करता था हीरो, फिर वो हीरो आता था, फिर सारा सामान लूट के गरीबों में बांटता था। उस तरीके का कंडीशन है जो कि नहीं हो, उसीलिए एक बिल के अंदर यही प्रॉब्लम थी, तो इस चीज को रोकने के लिए बोला गया है।
ठीक है, अब क्या हो गया है कि जो ये सोया मिल्क है ना, ये हमारे यहाँ पे दोस्तों जो फार्मिंग इंडस्ट्री वहां पे बहुत काम में आता है डोमेस्टिक एनिमल्स के लिए। तो वहां पे अवेलेबिलिटी नहीं हो पा रही है, प्राइसेस ज्यादा बढ़ रही है। वहां पे क्या होता है कि अगर सामान कम होता है तो प्राइसेस ज्यादा होती है, तो अगर सामान ज्यादा होगा तो प्राइसेस कम होगी। तो प्राइसेस को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों ये एक्ट है जो कि लाया गया है, क्योंकि जो पोल्ट्री फार्म है और आपका कैटल फीड मैन्युफैक्चरर है वहां पे सोया मिल्क बहुत काम में आता है। सोया मिल्क दोस्तों one of the best vegetarian के अंदर प्रोडक्ट माना जाता है, जो कि आपके न्यूट्रिशन वैल्यू होती है। अब ओके, अगर आप 10 अंडे खा लो या फिर आप 10 अंडे, एक अंडे में 203 ग्राम प्रोटीन होता है, तो आपको 20-30 ग्राम प्रोटीन मिल गया 10 अंडे खाने के बाद। 10 अंडे में आपके कितने 100 रुपए लग गए, होता है ना इतना ही कुछ आसपास, मुझे पता नहीं what is the value right now जो कि एक आपको मिलता है एक अंडा, लेकिन हाँ नियर बाय इतना कि कुछ आसपास होगा। सोयाबीन आप इतनी खा लो, सोयाबीन आपको पांच रुपए के अंदर, पांच सात रुपए के अंदर जो है आपको एक कटोरी मिल जाएगी। उस कटोरी को अगर आपने खाया तो आपको 15-20 ग्राम प्रोटीन वहीं से मिल जाएगा। तो वेजिटेरियन का बेस्ट सोर्स है जो कि सोयाबीन माना जाता है। सोयाबीन ऑयल बनाते हैं ना, तब उसमें से ही सोया मील है जो कि निकलती है, और one of the most important protein source है जो कि माना जाता है, जो कि एनिमल को फीड करने के लिए मिलता है। ओके, तो 2/3 दुनिया के अंदर जो भी प्रोटीन फीड स्टफ है ना, वो प्रोटीन का सोयाबीन, सोयाबीन का जो मील है उसी से ही दोस्तों करा जाता है, और ये सोयाबीन ऑयल के एक्सट्रैक्शन के बाद में बाय प्रोडक्ट के तौर पे बनता है। तो इंडिया के अंदर इसकी प्राइसेस बढ़ रही है, इसीलिए दोस्तों ये एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है जो कि लगाया गया है ताकि उसकी प्राइसेस ना बढ़े और उसकी ब्लैक मार्केटिंग ना हो, लोग उसको स्टोरेज करके ज्यादा वैल्यू में ना बेचें। इंप्लीमेंटेशन एजेंसी होती है consumer affair, food and public distribution. Impact दोस्तों यही है, कंट्रोल करना प्रोडक्शन को, सप्लाई को, डिस्ट्रीब्यूशन को, है ना, स्टॉक लिमिट को इंपोज करना, ये सब चीजें। ठीक है गाइज, चलो <laughs> बच्चा बोल रहा है सर 5 रुपए में कहाँ, 100 रुपए में 4 ही आते हैं यार, ये तो बहुत ही महंगे हो गए। <laughs> एक बार ऐसा ही हुआ था, एक बार जैसे जब मैं कॉलेज के टाइम पे था तो तब मैं एग वेग खाया करता था, है ना, वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन सब खाया करता था। तो उस टाइम पे 5 रुपए का एक बॉयल आया करता था। घर पे तो अलाउ है नहीं, ओके आपको मालूम ही है, बीइंग है शर्मा, घर पे तो बोलना भी एक बहुत बड़ा पाप है, तो बहुत महंगे। अब यार कॉलेज के टाइम पे वैसे इतना ही तो बजट होता था, डेली के 50 रुपए का बजट होता था, जिसमें वो बॉडी बिल्डिंग करनी होती थी पूरी की पूरी, जिसमें सारी डाइट वाइट जो है मैनेज करनी होती थी उसके अंदर। अब उसके अंदर 50 रुपए में 20-30 रुपए अंडे में चले जाएंगे तो फिर बाकी प्रोटीन कहाँ से आएगा। <laughs> ठीक है, तो मैंने एक दिन ऐसे ही बाहर, उस टाइम पे 5 रुपए का एक बॉयल है जो कि आया करता था, है ना, मैं बात कर रहा हूँ कोई 10 साल पहले की। मैंने एक दिन घर पे ऐसे बोल दिया कि बहुत महंगे पड़ रहे हैं मेरे को, एक काम करो मुझे अलग रूम दे दो, मेरे को अलग आपके बर्तन दे दो, मैं मेरे हिसाब से ही कोने में बना लूँगा, खा लूँगा। ये सुनने के बाद में इतना हंगामा हुआ, पूरे घर को 2 बार घर वालों को धोना पड़ा इस बात से ही। मैं सोचा अगर ले ही आता, अगर मैं बिन बोले तो क्या हाल होता मतलब। <laughs> तो बहुत मुश्किलों से मतलब है ना घर वालों ने पीछा छोड़ा, मतलब ये वाला हाल हो गया था। तो काफ़ी महंगे पड़ते हैं यार बाहर अंडे वंडे खाना।
उसके बाद मैंने छोड़ दिया। 2013 13 के अंदर मैंने छोड़ा था, तो आज कितने साल हो चुके हैं, सात नौ साल हो चुके हैं। चलो ठीक है, आगे बात करते हैं मदन मोहन मालवीय जी को लेकर। हमने डिस्कशन कर नहीं पाए। 25 आ, जो दिसंबर है ना, वो मदन मोहन मालवीय जी का भी बर्थडे आता है अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ में। अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में तो हमने सब कुछ पढ़ लिया था, लेकिन इनके बारे में नहीं पढ़ा था, तो आज इनके बारे में भी देख लेते हैं, ठीक है ना। तो मदन मोहन मालवीय जी की बात करें तो 25 दिसंबर 1861 को इलाहाबाद प्रयागराज में इनका जन्म हुआ। ग्रेट एजुकेशनिस्ट थे, बहुत ही जबरदस्त दोस्तों आ, एक लीडर थे, बहुत जबरदस्त। इन्होंने सोशल वेलफेयर के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर, लिटरेचर के अंदर बहुत जगह पे बहुत काम किया, सोशल रिफॉर्म में बहुत काम किया है। इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट के अंदर इन्होंने काफी काम किया। इंडस्ट्रीज का promotion, economic social development country का, social service, religion, education, okay, Hindi language का प्रमोशन, बहुत सारे काम है जो कि इन्होंने करे। महानामा का जो इनको टाइटल मिला था वो गांधी जी के द्वारा दिया गया था। राधा कृष्णन जी ने इनको क्या बोला था, इनको कर्म योगी है जो कि नाम दिया था। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, पेपर में आते हैं दोस्तों, ठीक है गाइस। फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर इनका रोल बहुत जबरदस्त था। लिबरल्स और नेशनलिस्ट, जो नरम और गरम जो थे ना, उनके बीच में दोस्तों एक तरीके से कड़ी है जो कि मदन मोहन मालवीय जी जो है वो हुआ करते थे। ओके, एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट के बीच में एक तरीके से कड़ी हुआ करते थे। गोखले और तिलक दोनों ही बहुत रेस्पेक्ट है जो कि इनकी किया करते थे। महात्मा गांधी जी के कहने पे सॉल्ट सत्याग्रह के अंदर पार्टिसिपेट किया, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लेकर पार्टिसिपेट किया। महात्मा गांधी जी को बहुत माना करते थे मदन मोहन मालवीय जी। और उसके बाद में जेल भी हुई थी, काफी टाइम जेल में भी रहे। कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने मल्टीपल टाइम्स, आप देख सकते हो चार बार जो है वो प्रेसिडेंट है जो कि कांग्रेस के रहे, ठीक है। सेन गुप्ता जी जो है वो कांग्रेस के चीफ बने 1933 के अंदर, तब इनको अरेस्ट कर लिया गया था। इंडियन एडेंचर सिस्टम को एंड करने में भी बहुत बड़ा रोल रहा। ये क्या है एडेंचर सिस्टम क्या था? देखो हुआ क्या था कि जब स्लेवरी दुनिया में बंद होने लग गई थी ना 1930-40 के आसपास, तो लोगों ने नया तरीका निकाल लिया इंसान को अरेस्ट करने का। उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करना चालू कर दिया, समझ गए। कॉन्ट्रैक्ट करवा लेते हैं कि एक साल तक एक आदमी को, एक इंडियन को मान लो नौकरी पे बुला लिया, किसी कैरेबियन में, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में किसी अफ्रीकन को बुला लिया, साउथ एशियन कंट्रीज के लोगों को बुला लिया, और फिर वहां पे उनसे काम करवा रहे हैं 16-16 घंटे, 20-20 घंटे, बहुत बुरी तरीके से। क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है इस चक्कर में। तो ये एक तरीका निकाल लिया था स्लेवरी को, दूसरा तरीका दुनिया में। तो उस सिस्टम को दोस्तों बैन कम करना, उसको खत्म करने के अंदर इन्होंने बहुत काम किया था। ओके, कैरेबियंस के अंदर बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, वहां पे साउथ अमेरिका में बहुत जगह पे काम किया इन्होंने। देवनागरी को इंट्रोड्यूस इन्होंने करवाया। हिंदू मुस्लिम यूनिटी के अंदर बहुत बड़ा रोल प्ले किया। ओके, कम्युनल हार्मनी की जो इनकी स्पीचेस है, जो इनकी बातें थी, बहुत ही जबरदस्त हुआ करते थे। ओके, ब्राह्मण कम्युनिटी से इनको निकाल दिया गया था। क्यों? क्योंकि ये मना कर रहे थे कि कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है। <laughs> समझ गए, ओके, तो ये सबके इक्वालिटी की बात करते थे, उनको एक्सपेल भी कर दिया गया था, बहुत ही अजीब बात है। ओके, इन्होंने हिंदू महासभा का एस्टेब्लिशमेंट किया, ग्रेट सोसाइटीज ऑफ हिंदूज 1915 में, बीएचयू का फॉर्मेशन 1916 के अंदर इन्होंने किया दोस्तों। ओके गाइस, जर्नलिज्म की बात करें, इन्होंने अभ्युदय नाम से एक वीकली हिंदी लॉन्च किया, मर्यादा, डेली इंग्लिश लीडर नाम से वीकली लॉन्च किया, हिंदुस्तान और इंडियन यूनियन के वीकली हिंदी वर्जन थे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में थे हिंदुस्तान टाइम्स के कई टाइम तक, है ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के अंदर थे, एसटी जो हिंदुस्तान टाइम न्यूज़पेपर आता है ना उसके अंदर ये काफी टाइम तक चेयरपर्सन रहे। 46 में इनकी 84 की एज के अंदर डेथ हुई। भारत रत्न मिला इनको 2014 के अंदर, 16 के अंदर इन्हें रेलवेज ने वाराणसी न्यू दिल्ली महानामा एक्सप्रेस है जो कि लॉन्च करी इनके ऑनर के अंदर। ओके गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो एक फन फैक्ट है जो कि इसको बोलते हैं टिल्ट टेस्ट। क्या होता है लंदन में डबल डेकर जो बसें हैं ना वो बहुत टाइम से चल रही है। तो पहले क्या हुआ करता था कि डबल डेकर बसें के अंदर भीड़ हो जाया करती थी, है ना, कहीं पर रोड की प्रॉब्लम आ, बहुत पुराने टाइम की बात कर रहा हूं। तो ये लोग टेस्ट क्या करते थे कि अगर बस टिल्ट हो गई तो क्या ये गिरेगी कि नहीं गिरेगी। तो ऐसे टेस्टिंग है जो कि इनके टिल्ट टेस्ट है जो कि क्या करते हैं, कितने एंगल के ऊपर टिल्ट हो रही है, कल को इस तरीके की कोई कंडीशन होती है तो ये गिरेगी कि नहीं गिरेगी। तो इस तरीके की टेस्टिंग है जो कि लंदन में इतने साल पहले है जो कि किया करते थे। हम लोग आज भी इन चीजों को <laughs> थोड़ा इग्नोर करते हैं। आगे बात करते हैं, इसके अलावा बी एच यू टेन या भुवनेश टेन अनअकैडमी पे कोई भी रेफरल कोड के लिए आप काम में ले सकते हैं। ओके, इंडिया के सारे टॉप एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं। ऐप डाउनलोड करके मोबाइल नंबर डालें, गोल सेलेक्ट करें, प्लस में जाएं, गेट सब्सक्रिप्शन में जाने के बाद में आपको 12 या 24 महीने सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद में ठीक है, ये नया बैच है जो कि स्टैटिक जीके का जो है लॉन्च होने वाला है फिफ्थ ऑफ जनवरी से, ज्वाइन कर लेना। कंप्लीट है जो कि आपको कवर करवा रहा हूँ सारे के सारे। और एक बच्चे की एजुकेशन आप स्पॉन्सर कर सकते हैं एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन के माध्यम से। ओके गाइस, आज का पहला सवाल है, डार्ट एक लो कॉस्ट स्पेसक्राफ्ट है, उसका कितना वेट है जो कि लॉन्च किया गया है। सेकंड है, राइट टू प्राइवेसी कौन से आर्टिकल के अंदर इंक्लूडेड है। दिसंबर, कौन से दिसंबर को 110वीं एनिवर्सरी है जो कि जनमन जनगण मन की मनाई गई। इंडियन इंडेंचर सिस्टम को एंड करने में कौन से पर्सन ने जो है वो सबसे बड़ा रोल प्ले किया। एसेंशियल कम्युनिटी एक्ट दोस्तों कब है जो कि आया था। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं 11 बजे। Thank you everyone, good bye and have a nice day.